दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक आप लोग के बीच एक बार मैं पुनः आ चुका हूं। मेरे प्यारे सिस्टर ब्रदर, BTSC 10709 ANM के अभी स्क्रूटनी के लिए जो यहां पर आपत्ति दर्ज करने की ऑब्जेक्शन की प्रक्रिया चल रहा है, इसी बीच बहुत सारे कैंडिडेट का यहां पर डिस्क्वालीफाइड दिखा रहा है, जबकि उनका मार्क अच्छा है फिर भी डिस्क्वालीफाइड दिखा रहा है। आखिर क्यों दिखा रहा है डिस्क्वालीफाइड और ये डिस्क्वालीफाइड को हटाने की क्या प्रोसेस है, क्या इनका सही हो सकता है या नहीं, इस बारे में हम लोग पूरा जानकारी लेंगे। साथ ही ऑब्जेक्शन करने की प्रक्रिया भी दिखाऊंगा, किस तरह से ऑब्जेक्शन सही रूप से करना है, इसलिए सारे कैंडिडेट इस वीडियो को देखेंगे। और मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, जानकारी अच्छा लग रहा है तो आप लोग बिल्कुल रूप से सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और आप अपना कमेंट में भी बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानकारी को क्लियर करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो को देखेंगे तो इसमें आप लोग देखेंगे उक्त विवरण ऑनलाइन आवेदन में किए गए दावे में अपलोड प्रमाण पत्रों के अनुसार स्क्रूटनी में अपबंधित रूप से मान्य किया गया, यानी कि स्क्रूटनी में इसे अपबंधित रूप से मान्य कर दिया गया। लेकिन यहाँ पर इसको ऑब्जेक्शन डालने के लिए दिया गया। ऑब्जेक्शन डालने के लिए क्या दिया गया है दिखाऊंगा। Registration number, applicant name, father name, date of birth, सारा चीज़ आपका दिया होगा, आप लोग देख लिए होंगे। यहाँ पर जेंडर और कैटेगरी खास कर से खास करके आप लोग को देख लेना है। कैटेगरी यहाँ पर दिया गया है। डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर नहीं है तो नो दिया गया होगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखेंगे फिजिकल हैंडीकैप्ट नहीं होंगे तो नो होगा, अगर होंगे इनमें से जो भी होगा उस पर टिक लगा होगा, नहीं है तो नो दिखाया होगा। और मार्क इसेंशियल, यहाँ से कहानी शुरू होती है। मार्क इसेंशियल देखेंगे तो ये पूरा मार्क इसेंशियल लिखा हुआ है। टोटल एक्सपीरियंस नहीं दिए होंगे तो जीरो, हायर क्वालिफिकेशन नहीं दिए हैं इसलिए जीरो होगा, अगर दिए रहते तो आपका यहाँ पर शो करता। साथ ही दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे मेन रूप से तो क्या लिखा हुआ है कि टोटल कॉम्बिनेशन मार्क जीरो, और टोटल कॉम्बिनेशन मार्क जीरो डाल करके आपको डिस्क्वालीफाइड लिख दिया गया है। अब डिस्क्वालीफाइड क्यों लिखा गया है आप यहाँ से सुनिए। कमीशन रिमार्क दिया है, देखिए कमीशन रिमार्क में कह रहा है एएनएम का बिहार परिचारिका निबंधन परिषद में निबंधन के स्थान पर एएनएम का प्रमाण पत्र अपलोड किया गया, यानी कि आपको कहा गया था कि एएनएम का जो बीएनआरसी वाला आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अब रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जहां पर अपलोड करना था वहां पर एएनएम का सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए। ध्यान से सुनिए, सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन दोनों अलग अलग चीज़ है। रजिस्ट्रेशन के जगह पर आपको रजिस्ट्रेशन जमा करना था, अपलोड करना था, लेकिन आप एएनएम का सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए, जिसके वजह से हो सकता है कि आपको डिस्क्वालीफाइड कर दिया गया। अब आगे करना क्या है, देखिए आपको डिस्क्वालीफाइड कर दिया गया है तो आप लोग को यहाँ पर आपत्ति दर्ज करना है। हाँ करके क्लिक करेंगे और आपत्ति में लिखिएगा आप अब रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट यहाँ पर डाल सकते हैं, क्योंकि ये गलती आपकी है इसलिए सिर्फ और सिर्फ रिक्वेस्ट आप लोग यहाँ पर डाल सकते हैं कि सर मेरे द्वारा गलती से ऐसा हो गया है, ये सारा चीज़ रिक्वेस्ट डाल करके आप अपना दोनों डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, जिससे कि डिपार्टमेंट को BTSC को लगेगा कि नहीं इनको सुधार करना चाहिए। अगर आपके आपत्ति सही होते हैं, सब कुछ सही होते हैं तो आपको सुधार किया जा सकता है। इसीलिए दोस्तों घबराएंगे नहीं, आप लोग राइज ऑब्जेक्शन कर दीजिए सब कुछ सही करके, जिससे कि हो सकता है कि डिस्क्वालीफाइड वाला सिस्टम हट जाए और आपके मार्क अगर कट ऑफ से ऊपर जाएंगे तो आपके सिलेक्शन में यानी कि काउंसलिंग लिस्ट में आपका भी नाम आ सकते हैं, तो बिल्कुल रूप से घबराना नहीं है। दोस्तों ऑब्जेक्शन जो भी कैंडिडेट कर रहे हैं वो आप अपना साक्ष्य जरूर रूप से देंगे, आप अपना प्रूफ या जरूर रूप से देंगे। प्रूफ के तौर पर जो डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं एक एमबी से कम का डॉक्यूमेंट बना करके अपलोड कर सकते हैं, ऐसा लिखा हुआ है। तो बिल्कुल रूप से सारा चीज़ चेक कर लीजिए और जो चीज़ आपको लग रहा है कि यहाँ पर सुधार करें तो बिल्कुल रूप से उसे आप सुधार कर सकते हैं। किन किन पॉइंटों पर सुधार करेंगे इसके बारे में आप लोग को स्क्रीन पर दिखाया होगा या मैंने पिछला वीडियो एक दिखाया हूँ क्या क्या सुधार करने वाला पॉइंट है, किन किन चीज़ों पर सुधार किया जा सकता है, वो नोटिस में भी लिखा हुआ है, उसको देख करके आप वहाँ पर सुधार कर सकते हैं। तो डिस्क्वालीफाइड वाला टेंशन ना ले, आप लोग यहाँ पर अपना ऑब्जेक्शन डाल दीजिए, ऑब्जेक्शन सही निकला, सब कुछ सही रहेगा तो आपको भी मान्य किया जा सकता है। किसके लिए? तो काउंसलिंग के लिए। तो यही चीज़ है स्क्रूटनी, स्क्रूटनी करने के बाद यही सब चीज़ को दिखाना है। अब फिर बता देता हूँ, जो कैंडिडेट यहाँ पर मेधा सूची से नीचे अंक दिखा रहा है उनको भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि देखिए ये काउंसलिंग लिस्ट नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर बिल्कुल रूप से अगर डाल देते हैं ऑब्जेक्शन तो आपके ऑब्जेक्शन सही होते हैं तो आपके मान्य होगा, नहीं तो जिनका मार्क अच्छा होगा, जो कट ऑफ पार करेंगे उसका काउंसलिंग लिस्ट में नाम बिल्कुल रूप से आएगा। चलिए बात को समझ गए होंगे, आप अपना कमेंट राय जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा ना तो प्लीज़ दोस्तों, मेरे प्यारे बहन, सब्सक्राइब करने के साथ ही शेयर जरूर करिएगा। Thank you.